नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। आइए आज देखते हैं कि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहा था न्यूज़पेपर में पढ़ना और चालू करते हैं पॉजिटिविटी के साथ। कहा जाता है कि क्षणश्चैव कणश्चैव विद्याम अर्थम च साधयेत, क्षण त्यागो कुतो विद्या, कण त्यागो कुतो धनम। और इसका मतलब है हर क्षण और हर कण को इतना बटोर के रखिए कि विद्या और धन दोनों ही आपके पास आके रहे। आइए चालू करते हैं इसी के साथ अपना सेशन। पहला है, uh, we got a breaking news and, uh, this was a very sad one. 39 killed as bus falls into deep gorge into Jammu and Kashmir's Doda district. और लगभग वहाँ पे ऐसी घटनाएँ पहले भी होती रही हैं, आज भी हो रही हैं। तो डोडा का लोकेशन देखना इंपॉर्टेंट है और ये इंपॉर्टेंट है देखना कि कौन सी रिवर वहाँ से निकल रही है। चेनाब रिवर वहाँ से निकल रही है और चेनाब रिवर एक गॉर्ज भी बनाती है। गॉर्जेस क्या होते हैं, एक वी शेप्ड वैली है जो इसलिए बनते हैं क्योंकि जब नदियाँ अपने यंग स्टेज में होती हैं, वर्टिकल डाउन कटिंग बहुत करती हैं और वहाँ पे कोशिश करके वो वी शेप बनाती हैं। धीरे-धीरे यही वी शेप आपका आई शेप में बन जाता है और तब हम इसको कैनियन का नाम देते हैं। तो यही गॉर्ज आगे चल के कैनियन बनेगा। आपको एक चीज और नीचे कमेंट करके बनानी है कि इंदस रिवर भी एक गॉर्ज बनाती है और एक माउंटेन है जिसके पास पे वो पूरा टर्न लेती है। उस माउंटेन का नाम आपको बताना है। हम आपको हिंट दे देते हैं, दो ऑप्शन में से आपको एक चुनना है, नंगा पर्वत या नमचा बरवा। दो में से एक चुन के आप बताइएगा कि कहाँ पे इंदस रिवर ऐसा गॉर्ज बना रही है और बेंड ले रही है पूरा। अगला जो न्यूज हमें पढ़ना था आज, Modi launches mission for most backward of the scheduled tribes. तो हमें मिशन के बारे में अभी खैर बहुत जानकारी धीरे-धीरे मिलेगी, पर हम लोग को यह पढ़ना है पीवीटीजीज क्या होते हैं, जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं। मतलब आपके पास जितने भी ट्राइबल ग्रुप्स हैं उसमें से कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं, कुछ आपके ट्राइबल्स के ग्रुप ऐसे हैं जो कि काफी ज्यादा पिछड़े हुए हैं। उनका पिछड़ापन कैसे देखते हैं हम लोग कि वो बिल्कुल जुड़ना नहीं चाह रहे हैं, उनका एजुकेशन या पॉपुलेशन डिक्लाइनिंग रेट बहुत ज्यादा है। तो इन सबको देखते हुए पीवीटीजीज को आइडेंटिफाई किया गया है। उड़ीसा में सबसे ज्यादा पीवीटीजीज पाए जाते हैं। अब ये हम लोग आगे पूरा एनालिसिस करेंगे कि कौन सी कमीशन के बाद क्या हुआ था। तो आप UPSC अनस्टॉपेबल चैनल पे हमसे मिल सकते हैं और वहाँ समझ सकते हैं क्या है PVTG. Ray Chaudhuri, the physicist who quietly defied the system. अब ये कंट्रीब्यूशन वाला क्वेश्चन कहीं भी आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के तहत कुछ पर्सनैलिटी जो पेपर में रहती हैं वो आपके कहीं भी क्वेश्चन में आ सकती हैं। रे चौधरी ने क्या ऐसा दिया है, जो इक्वेशन है उनका वो क्या बताता है, क्या वो ब्लैक होल से संबंध रखता है या फिर थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से संबंध रखता है। इन सब चीजों को हम लोग अभी समझेंगे थोड़ी देर में UPSC अनस्टॉपेबल चैनल पे, तो जरूर वहाँ पे आइएगा। NASA ISRO prepare to launch joint space mission. तो निसार मिशन जो है नासा इसरो का सिंथेटिक अपर्चर रडार का मिशन है, ये आज का नहीं बहुत दिन से चल रहा है। अब 2024 के स्टार्टिंग में ही इसका उड़ान भरेगा ये। तो निसार हमारा और इसरो का एक जॉइंट कोलैबोरेशन है जिसके तहत हम कुछ बहुत चीजें और स्पेस में करना चाहते हैं।
ऐसा नहीं कि पहली बार नासा इसरो मिल रहे हैं, बहुत बार मिल चुके हैं। नासा फ्रांस के साथ भी मिल चुका है बहुत कुछ करने के लिए। तो हम लोग कोशिश करते रहते हैं कि कोलैबोरेशन कर करके चीजों को जल्दी कर लें, जो टेक्नोलॉजी कोई ऑलरेडी हासिल कर रखा है वो हमारे पास आ जाए और हम अपनी चीजों को अपने हिसाब से उनको भी दे सकते हैं। तो निसार पिछले साल से ही लगभग न्यूज में बना हुआ है और अगले साल तो लॉन्च होने वाला है, तो जो भी अगले साल पेपर होने वाले हैं उसमें निसार आपको कहीं ना कहीं दिखेगा। तो इसको पूरे गंभीरता से हम लोग समझ लेंगे कहाँ है, क्यों है, कैसे है, इसको समझना जरूरी है। Greenhouse gases hit record high in 2022. Now, that's a very, uh, maybe uh, perceptible thing that is going on. और ग्रीन हाउस गैस लगभग अगर आप देखेंगे तो 2022 में माना जा रहा है सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैस रिलीज की गई थी और इस एमिशन के लिए जिम्मेदार हम ही हैं। पेरिस क्लाइमेट डील 2015 में जब होती है उसने बोला कि 1.5 डिग्री सेल्सियस से मैं टेम्परेचर कम करने की कोशिश करेंगे हम लोग, पर ऐसा हुआ नहीं और अब तो टेम्परेचर 2 डिग्री से भी ब्रीच करने वाला है। तो कहीं ना कहीं ये सारी डील्स जो हो रही हैं वो खराब हो रही हैं। ये सब इसलिए और न्यूज में आ रहा है क्योंकि दुबई में मीट होने वाली है जो यूएनएफसीसी की सीओपी 28 होने वाली है, वो दुबई में होने वाली है और उसके तहत सारे लोग अभी जागरूक हो चुके हैं कि ये गैस एमिशन हुआ, चाइना ने ये किया, यूएस ने ये किया, तो ये सब अभी चलेगा कुछ दिन तक। IMEC, a win-win situation for all states involved, finance minister. IMEC is your India, Middle East, Europe Economic Corridor. और स्वाभाविक सी बात है कि अगर ऐसा कॉरिडोर भारत से कोई यूरोप तक बन रहा है तो सभी के लिए इसमें विन विन सिचुएशन ही है। इंडिया मिडल ईस्ट का और कनेक्टिविटी होगा, मिडल ईस्ट यूरोप का और कनेक्टिविटी होगा और इंडिया और यूरोप का भी कनेक्टिविटी बढ़ेगा। हमारे जो प्रोडक्ट्स है वहां तक पहुंच पाएंगे। इन सब के दौरान सिक्योरिटी भी बूस्ट होगा, इन सब के दौरान हम एक दूसरे के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको शेयर कर पाएंगे, आइडियाज को शेयर कर पाएंगे, मोबिलाइजेशन होगा, डिफ्यूजन होगा और शायद कोशिश की जाएगी कि इस पूरे जोन को बड़ा सिक्योर और सेफ रखा जाए। तो सभी के लिए विन विन सिचुएशन है। कुछ लोग तो बिडिंग भी बुलाने लगे हैं, भाई ईरान में कुछ चीजें बनेंगी या फिर आपके मिडिल ईस्ट में बनेंगी, तो बिडिंग भी चालू हो गई है, तो वहां का इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी अब लगभग चालू होने वाला है। तो we are going more into that integration with Europe and Middle East and via IMEC. It's a very good step that we have taken. FATF team in India to hold on-site review meetings, बहुत इंपॉर्टेंट है। FATF क्या है, कब भारत इसमें जुड़ा, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स क्या करता है, कैसे मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर इसने कुछ रिकमेंडेशंस दी और इसके रिकमेंडेशंस को बहुत अच्छे से जाना जाता है। 40 plus 9 recommendations given by FATF. हमें इसके साथ ही पढ़ना था, कुछ दिन पहले अचानक से सीसीपीए जो हमारा है, जो competition sorry central consumer protection authority है, सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, उसने कुछ कोचिंग संस्थानों पे कुछ फाइन लगाया। हमें यह समझना है कि सीसीपीए आखिर क्या करता है, सीसीपीए 2019 का एक्ट है वो क्या करता है, वो कैसे अलग है अपने पिछले वाले एक्ट से, ये सब हमें समझना होगा एक क्रिटिकल इवैल्यूएशन में। UPSC अनस्टॉपेबल्स में हम अभी इसको समझने वाले हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था हमारे पास पढ़ने को। जरूर इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा और UPSC अनस्टॉपेबल्स पे हम मिल भी रहे हैं और तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं और आपको बता दें निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना है, सफलता आएगी। जय हिंद।